Good evening and नमस्कार, this is Rishabh Singh and I welcome you all on StudyIQ's PCS platform. और आज के हम अपने 10 मिनट्स की सीरीज में veto powers of the president को समझेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मेंस में भी इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स में भी इंपॉर्टेंट है। तो कोशिश ये रहेगी इस वीडियो में कि आपको बड़े ही कम समय में जितनी भी वीटो पावर्स हैं प्रेसिडेंट की, वो क्यों यूज की जाती हैं, कौन कौन से टाइप्स हैं वीटो पावर्स के, सारी चीजें हम बता दें। और अगर आप मेरे टेलीग्राम पे अभी तक नहीं जुड़े तो जुड़ जाएगा, क्योंकि इन सब लेक्चर्स की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी। तो जैसे ही आप Rishabh underscore knowledge underscore R S live search करेंगे आपको मेरा टेलीग्राम हैंडल मिल जाएगा। साथ ही साथ आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर भी जुड़ सकते हैं, ऋषभ सिंह बीइंग क्यूरियस अगर आप सर्च करेंगे तो आपको मेरा इंस्टाग्राम हैंडल भी मिल जाएगा। और एक और बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, आप सबको पता है कि होली का त्योहार आने वाला है और इसी ऑस्पिशियस फेस्टिवल पे स्टडी आईक्यू ने अपनी सबसे बड़ी सेल अनाउंस करी हुई है। तो अगर आपने इस सेल का फायदा अभी तक नहीं उठाया तो जल्द से जल्द उठा लीजिए। बस कंडीशन ये है कि आपको मेरा कोड इस्तेमाल करना होगा। जैसे आप मेरा कोड आर एस लाइव इस्तेमाल करेंगे, आर एस लाइव इस्तेमाल करेंगे, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। तो ये कोड के साथ ही आपको डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। हमारा जो टॉपिक है वो है veto powers of the president. अगर हम veto power की बात करें, देखिए वीटो पावर कॉन्स्टिट्यूशन में या प्रेसिडेंट को क्यों दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा प्रेसिडेंट को क्यों दिया गया, president of india को क्यों दिया गया है, उसका रीजन ये है कि अगर किसी कंडीशन में जो पार्लियामेंट है, किसी कंडीशन में जो पार्लियामेंट है या जो एग्जीक्यूटिव है, अगर वो कोई ऐसा लॉ, ऐसा कोई लॉ प्रेजेंट कर रहे हैं जो शायद जो बेसिक स्ट्रक्चर है या जो बेसिक फिलॉसफी है संविधान का, जो भारतीय संविधान की बेसिक फिलॉसफी है, उसको अगर वॉयलेट कर रहा है तो प्रेसिडेंट के पास पावर है कि वो उस बिल को एसेंट ना दे। क्योंकि अगर हम बात करें, जब कोई भी बिल प्रेजेंट होता है पार्लियामेंट में तो वो जो बिल है वो जब एक्ट बनता है, वो एक्ट कब बनेगा? जब बिल प्रेजेंट हुआ, दोनों हाउस में पास हुआ, फिर प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट के पास जाता है, प्रेसिडेंट जब अपनी एसेंट लगाते हैं, अपनी एसेंट देते हैं, उसके बाद ही वो जो बिल है वो कानून बनता है। तो अगर प्रेसिडेंट को लगा, अगर प्रेसिडेंट को लगा कि ये जो बिल प्रेजेंट हुआ है या जो बिल मेरे पास आया है ये कहीं ना कहीं, ये कहीं ना कहीं जो आपका फिलॉसफी है, जो बेसिक फिलॉसफी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की, जो बेसिक स्ट्रक्चर्स है, उसको अगर वॉयलेट कर रहा है तो वो अपने एसेंट को रोक सकते हैं कि अगर कल को पार्लियामेंट या एग्जीक्यूटिव अपनी मनमानी करे तो उसको प्रेसिडेंट जो है अपनी वीटो पावर से रोक सकते हैं। तो ये मोटिव था वीटो पावर देने का, ठीक है, ये मोटिव था। अब अगर हम बात करें कि कोई भी बिल कानून कैसे बनता है, कोई भी बिल कानून तब बनता है जब जो एग्जीक्यूटिव है, जो सरकार होती है, वो पार्लियामेंट में बिल प्रेजेंट करती है, लोकसभा हो या राज्यसभा हो। जब लोकसभा से पास होता है, राज्यसभा, अगर राज्यसभा में पेश हुआ है तो फिर राज्यसभा से पास होगा, लोकसभा से पास होगा, और उसके बाद वो जो बिल है वो president of india के पास जाता है। president of india के पास तीन कंडीशन रहती है, ठीक है, वो तीन कंडीशन कर सकते हैं, उनके पास तीन ऑप्शंस रहते हैं। या तो वो अपनी मोहर दे दें, ठीक है, जैसे उन्होंने मोहर दी, अपनी एसेंट दिया, वो बिल जो है वो कानून हो गया। या तो वो अपनी एसेंट ना दे, ठीक है, या तो अपनी एसेंट ना दे, अगर उन्होंने अपनी एसेंट नहीं दी, मंजूरी नहीं दी, तो वो बिल वहीं समाप्त हो जाता है, वो कानून नहीं बनता है। तीसरी कंडीशन ये होती है, तीसरा ऑप्शन ये होता है कि president of india जो है वो उस बिल को वापस भेजेंगे, ठीक है, वापस भेजेंगे पार्लियामेंट के पास, और पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो उस बिल को विद या विदाउट अमेंडमेंट वापस president of india के के पास भेज सकती है। और इस बार अगर रिकंसीडर्ड बिल है, ठीक है, अगर रिकंसीडर्ड बिल है और अगर उसमें कोई चेंजेस नहीं है, उसके बावजूद भी president of india को अपनी एसेंट देना कंपलसरी हो जाता है। तो कुल मिला के ये तीन ऑप्शंस होते हैं, ठीक है, ये तीन ऑप्शंस होते हैं, ये तीन ऑप्शंस के जरिए ही कोई जो बिल है वो कानून बनता है, ठीक है। अब ठीक है, अब यहीं पर इस्तेमाल की जाती है veto power, ठीक है, यहीं पर इस्तेमाल की जाती है veto power. तीन तरह के veto power हैं, ठीक है। वैसे अगर आप देखेंगे तो चार फोर टाइप्स के वीटो पावर्स होते हैं, पर जो president of india, जो इंडियन प्रेसिडेंट है उनके पास तीन ही है। ये प्रिलिम्स में पूछा जा सकता है, पूछा गया है, पूछा जाएगा भी, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपके स्टेटमेंट के फॉर्म में आ सकता है कि president of India enjoys only three type of veto powers. ये स्टेटमेंट सही कि गलत है? स्टेटमेंट सही है, पर वैसे ऑलरेडी चार टाइप के वीटो पावर्स होते हैं। तो पहले अगर हम veto power की बात करें, वो होता है आपका absolute veto power. Absolute veto power का मतलब क्या होता है कि withholding of the assent to the bill by the legislature, the bill then ends and does not become an act. यानी कि सीधे सीधे पार्लियामेंट ने कोई बिल प्रेजेंट किया, कोई बिल प्रेजेंट किया, वो दोनों हाउस से पास हो गया, president of india के पास गया और president of india ने सीधे सीधे अपनी मंजूरी देने से मना कर दिया, तो वो होता है एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट मतलब टोटली खत्म, मतलब उन्होंने मंजूरी नहीं दी। जैसे उन्होंने एब्सोल्यूट वीटो का इस्तेमाल किया, एब्सोल्यूट वीटो यानी कि टोटल, ठीक है, अगर आपको याद करना तो एब्सोल्यूट यानी कि समाप्त, पूरा टोटल, एब्सोल्यूट मतलब टोटल होता है ना, कंप्लीट, यानी कि पूरी तरीके से बिल को उन्होंने सहमति नहीं दी, वो बिल वहीं पर खत्म हो जाता है, वो एक्ट नहीं बन पाता है, तब वो होता है एब्सोल्यूट वीटो। एब्सोल्यूट वीटो दो कंडीशन में यूज किया जा सकता है या यूज होता है, ठीक है। एक ये होता है, एक ये होता है, ठीक है, एक ये होता है कि जब कोई private member, private member, private member मतलब क्या होता है, अगर कोई प्राइवेट मेंबर बिल है, अगर कोई प्राइवेट मेंबर बिल है, प्राइवेट मेंबर का मतलब यह है कि जो व्यक्ति बिल प्रेजेंट कर रहा है वो सरकार में नहीं है, वो गवर्नमेंट में नहीं है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, बट वो सरकार में मिनिस्टर नहीं है, ठीक है, वो सरकार में मिनिस्टर नहीं है, ठीक है। तो ये कंडीशन होती है कि जब कोई प्राइवेट मेंबर बिल प्रेजेंट करता है, दोनों हाउस से पास हो जाता है, तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो है वो एडवाइस दे सकते हैं प्रेसिडेंट को कि इस बिल को आप एब्सोल्यूट, इस बिल पे आप एब्सोल्यूट वीटो इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा जब होता है कि जब कैबिनेट रिजाइन होती है, ठीक है, जब कैबिनेट रिजाइन होती है या बदलती है या डिसॉल्व हो जाती है, तो ऐसे में भी एब्सोल्यूट वीटो इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि जब नई गवर्नमेंट या नई सरकार बन के आएगी तो नई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो प्रेसिडेंट को एडवाइस देंगी कि आप इस बिल पर एब्सोल्यूट वीटो इस्तेमाल कर लीजिए। तो ये दो कंडीशन ध्यान रखिएगा, ठीक है, दो कंडीशन ध्यान रखिएगा। देखिए मैं बहुत ज्यादा टेक्सचुअल पीपीटी नहीं भरता हूं, मैं ज्यादा कोशिश करता हूं कि आपको ज्यादा से ज्यादा इजी लैंग्वेज में समझा चुकूं। तो ये दोनों कंडीशंस याद रखिएगा एब्सोल्यूट वीटो के टर्म्स में, ठीक है, ये दोनों कंडीशन याद रखिएगा एब्सोल्यूट वीटो के लिए। सेकंड है आपका सस्पेंसिव, सस्पेंसिव वीटो, ठीक है, सस्पेंसिव वीटो, ठीक है, ये क्या कह रहा है, the president exercises this veto when he or she returns a bill for the reconsideration of the parliament. मैंने आपको बताया था सस्पेंसिव यानी कि सस्पेंड, सस्पेंड यानी क्या हो गया, ठीक है, सस्पेंड कर दिया यानी कि बिल को वापस से भेज दिया है रिकंसीडर के लिए, ठीक है, वापस से रिकंसीडर के लिए भेज दिया है। पर वही अगर जो बिल है वो वापस से रिकंसीडर्ड आता है, इसको भी ध्यान रखिएगा, वापस से रिकंसीडर्ड आता है विद और विदाउट अमेंडमेंट, विद और विदाउट अमेंडमेंट, तो ये कंपलसरी है president of india के लिए कि इनको एसेंट देना ही होगा, एसेंट देना ही होगा। मुझे लाइव चैट में या कमेंट्स में बताइएगा कि ये जो प्रोविजन ऐड हुआ था वो कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से हुआ था, ठीक है, वो कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से हुआ था। क्लियर हो गया, समझ में आ गया? तो अगर वो बिल president of india ने वापस कर दिया है और अगर वो बिल वापस से आ रहा है, मतलब पार्लियामेंट फिर से पास कर दे रही है सेम वही बिल, कोई चेंज नहीं हुआ है, उसके बाद president of india को जो मंजूरी है वो देना ही देना होगा। सिर्फ एक कंडीशन हो सकती है, अगर हम मनी बिल की बात करें, ठीक है, मनी बिल की बात करें, ठीक है, अगर हम मनी बिल की बात करें तो उसमें उनको एसेंट देना होगा, वो वापस रिकंसीडर नहीं दे सकते। यानी कि अगर मनी बिल आ रहा है तो उसमें उनको हामी भरनी होगी, वो वापस नहीं भेज सकते। और ये आमतौर पे एसेंट दे देते हैं president of india, क्योंकि ऑब्वियसली बात है मनी बिल फाइनेंसेस से रिलेटेड होता है, सरकार के फाइनेंसेस से वो बिल रिलेटेड होता है, इस वजह से president of india उस पर तुरंत अपनी मंजूरी दे देते हैं। क्लियर हो गया? थर्ड जो पॉकेट अवेलेबल है इंडियन president of india को, ठीक है, जो थर्ड पॉकेट अवेलेबल है president of india को वो कौन सा है? वो है आपका पॉकेट वीटो। अब पॉकेट वीटो क्या होता है, ठीक है, पॉकेट वीटो, ठीक है, पॉकेट में आपने कोई चीज रख दी है, फोन, अब आप भूल गए, आपको अगर सपोज करिए आपने कुछ, फोन तो नहीं भूलता आज की डेट में, फोन तो नहीं भूल सकते हम लोग, सपोज करिए आपने कुछ की, हाँ चाबी, आपने चाबी रख दी पॉकेट में, अब आप इधर उधर ढूंढ रहे हैं, आप भूल गए, भूल गए ना, वो वो जेब में पड़ी हुई है। इसी तरीके से पॉकेट वीटो अप्लाई करता है। कोई बिल प्रेजेंट हुआ, दोनों हाउस से पास हुआ, वो president of india के पास गया, president of india ने ना उस पर मंजूरी दी भैया, ना उसको उन्होंने रिजेक्ट किया, ना अपना उन्होंने कोई भी वीटो इस्तेमाल किया, ना उन्होंने एब्सोल्यूट वीटो इस्तेमाल किया, ना उन्होंने सस्पेंड किया, कुछ भी नहीं किया, उसको डिले कर दिया या उसको पेंडिंग छोड़ दिया इनडेफिनेट पीरियड के लिए, ठीक है, इनफिनाइट टाइम के लिए। क्योंकि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में पॉकेट वीटो के पॉकेट वीटो में पॉकेट वीटो में टाइम लिमिट नहीं दी गई है कि president of india, ठीक है, president of india कितने टाइम में किसी बिल को एसेंट दे सकते हैं, किसी बिल को एसेंट दे सकते हैं या वापस भेज सकते हैं या रिजेक्ट कर सकते हैं, इस तरह का टाइम लिमिट कोई नहीं है। तो जब टाइम लिमिट नहीं दिया गया है तो इस वजह से अगर इनडेफिनेट टाइम के लिए president of india ने किसी बिल को होल्ड कर दिया है तो ऐसे बोला जाता है कि the president of India has exercised has exercised its pocket veto. Pocket veto की बात करें, एक स्टेटमेंट आ जाएगा आपके प्रीलिम्स में कि pocket veto of Indian president is bigger than that of American president, यानी कि जो अमेरिकी राष्ट्रपति हैं उनके कंपेयर में इंडियन प्रेसिडेंट का जो पॉकेट वीटो है वो ज्यादा पावरफुल है। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में टाइम लिमिट नहीं दी गई है, ठीक है, टाइम लिमिट नहीं दी गई है, पर अमेरिका में क्या है कि उनको प्रेसिडेंट को दस दिन में, ठीक है, दस दिन के अंदर, टेन डेज के भीतर भीतर या दस दिन में बिल अगर वो एसेंट नहीं दे रहे हैं, मंजूरी नहीं दे रहे हैं, तो उसे वापस करना होगा, ठीक है, उसे वापस करना होगा रिकंसीडरेशन के। कोई भी टाइम लिमिट नहीं दी गई है, इस वजह से इंडियन पॉकेट वीटो जो है इंडियन प्रेसिडेंट का वो बिगर है compare to American president. Clear हो गया? ये स्टेटमेंट आएगा तो ये स्टेटमेंट पूरी तरीके से सही है। ये तीन पॉकेट इंडियन प्रेसिडेंट के पास अवेलेबल है। कौन सा पॉकेट वीटो या कौन सा, सॉरी, कौन सा वीटो अवेलेबल नहीं है, वो है क्वालिफाइड वीटो। तो Indian president does not enjoy qualified veto, ये स्टेटमेंट आ जाएगा। ये स्टेटमेंट करेक्ट है पूरी तरीके से, ये स्टेटमेंट पूरी तरीके से करेक्ट है। क्यों? क्वालिफाइड वीटो क्या होता है कि क्वालिफाइड वीटो में, क्वालिफाइड वीटो आपका प्रेसिडेंट, अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है, जो यूएस प्रेसिडेंट है, उनके पास रहता है, जो यूएस के प्रेसिडेंट है उनके पास होता है, वो एक्सरसाइज करते हैं। कंडीशन ये रहती है कि प्रेसिडेंट ने अगर किसी बिल को वापस कर दिया, यूएस प्रेसिडेंट ने वापस कर दिया रिकंसिडरेशन के लिए, रिकंसिडरेशन के लिए, रिकंसिडरेशन के लिए, तो ऐसे में जो बिल वापस प्रेसिडेंट के पास आएगा वो हायर मेजॉरिटी से पास होना चाहिए, वो हायर मेजॉरिटी से पास होना चाहिए, ठीक है, वो हायर मेजॉरिटी से पास होना चाहिए। पर ये ये veto power इंडियन प्रेसिडेंट के पास अवेलेबल नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर president of india ने किसी बिल को वापस किया है, रिकंसिडरेशन के लिए भेजा है, तो वो बिल सेम मेजॉरिटी से अगर आ रहा है तो भी उसमें एसेंट देना जरूरी है। तो इस वजह से तीन वीटो अवेलेबल है, पॉकेट वीटो अवेलेबल है, सस्पेंसिव वीटो अवेलेबल है, एब्सोल्यूट वीटो अवेलेबल है, ठीक है। क्वालिफाइड वीटो अवेलेबल नहीं है, क्वालिफाइड वीटो आपका यूएस प्रेसिडेंट के पास अवेलेबल है। ये हो गया आपका veto power. स्टेट लेजिस्लेचर में भी veto power इस्तेमाल की जा की जाती है, प्रेसिडेंट के द्वारा की जा सकती है। आप सबको पता है कि गवर्नर, अगर स्टेट लेजिस्लेचर में भी सेम प्रोसेस है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली अगर बिल पास कर रही है, वो बिल कानून तब बनेगा जब गवर्नर का एसेंट मिलेगा, गवर्नर मोहर लगाएंगे। कभी किस कभी क्या होता है, कभी कभी क्या होता है कि जो गवर्नर है वो बिल को रिजर्व कर लेते हैं, रिजर्व्ड कर लेते हैं, ठीक है, रिजर्व कर लेते हैं प्रेसिडेंट के लिए। अच्छा, ये किस आर्टिकल से होता है, इसका आंसर भी मुझे आप कमेंट्स में बताएंगे कि कौन सा आर्टिकल इस्तेमाल करके किसी भी स्टेट के गवर्नर बिल को रिजर्व कर सकते हैं फॉर प्रेसिडेंट, ठीक है। तो जब अगर वो बिल प्रेजेंट, अगर वो बिल आपका बिल रिजर्व कर दिया गया है गवर्नर के द्वारा, ठीक है, प्रेसिडेंट के लिए, तो फिर प्रेसिडेंट के पास पावर होती है, ठीक है, प्रेसिडेंट के पास पावर होती है कि या तो वो उस बिल को मंजूरी दे दे, या तो उसे आप उसे मंजूरी ना दे, या वापस स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली भेज सकते हैं। और अगर स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली ने वापस से वही सेम बिल भेजा तो इस बार president of india के पास ये पावर है कि वो उस रिकंसीडर्ड बिल को भी एसेंट नहीं दे सकते, यानी कि रिजेक्ट कर सकते हैं, वीटो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली जो है वो जो president of india है उनकी veto power को ओवरराइड नहीं कर सकती है। अगर ये स्टेटमेंट आ जाए, state legislative assembly can not exceed या can not override president's veto power, ये स्टेटमेंट पूरी तरीके से सही है, क्योंकि पार्लियामेंट में क्या होता है कि अगर रिकंसीडर्ड बिल वापस आ रहा है president of india के पास तो उनको मंजूरी देना ही देना है। बट ये सेम चीज आपका गवर्नर अगर जो बिल रिजर्व किए हैं तो अगर वही same bill state legislative assembly वापस भेज रही है तो प्रेसिडेंट को जरूरी नहीं है कि वो अपनी मोहर दें, ठीक है। तो state legislative assembly can not override president's veto power, ठीक है। ये हो गया आपका कंप्लीट veto power. क्यों होता है veto power का मतलब क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं, और state legislative assembly state legislative assembly and presidents of India veto power, ये तीनों चीजें जो हैं हमने आज इस सेशन में कंप्लीट कर ली हैं। अगर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए और भी जो मेरी क्लासेस की पीडीएफ चाहिए, मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाएगा, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स, जितने स्टूडेंट्स वॉच करते हैं, लाइक करते हैं, उतने स्टूडेंट्स शायद टेलीग्राम पर नहीं जुड़ते हैं, तो यहां पे जरूर से जुड़िए, ठीक है। यहां पे कोशिश है मेरी कि एक इंफॉर्मेटिव कम्युनिटी है, और साथ ही साथ अगर आप सेल का इस्तेमाल अभी तक नहीं किया है तो जरूर से एनरोल हो जाइए, ठीक है। आपको सिर्फ मेरा कोड इस्तेमाल करना होगा आर एस लाइव, जैसे आप मेरा कोड इस्तेमाल करेंगे वैसे ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। तो इसी के साथ सेशन को एंड करते हैं। I hope आपको ये सेशन इंफॉर्मेटिव लगा होगा। मुलाकात करेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक ध्यान रखिएगा, मेहनत करते रहिएगा, खुश रहेगा। जय हिंद, जय भारत।